नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शौगते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज के इस वीडियो को शुरूश लिकर अंध तक जरूर देखेगा जिया दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बता कि अब आपकी जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार होने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप शुबी की जुनकाल में कुछों की बारिश होने वाली है जिया दोस्तों हम आप उनकाल पर नहीं जगी और दोस्तों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान हो गए लेकिन दोस्तों आप शिभी को बता दे कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर हैं अंधेर नहीं है जो दोस्तों भगवान व्यक्ति की मदद अवश्च करते ह भाले हु अपना रूप में नाही लेकिन दोस्तों रूप बदल कर किशीए शंकेत के दावरा उनकी ज़नकाल में हैं कि दोसों उनका जीवन ही बदल जाता है जितुरह और अब को प्मानिए बता दोस केशली यद्याय बदली हुआ गोले दोसों आब आप वीडियो में हम आप शुवी को यह बात बताएं Culture या पेड़ कौण्षा पेडह हैं किस जगह पर है और इनकी पहचान आपकेशी करशकते हैं यहां पेशा आपको थाप्त हों शकता है धन केशिए आपको मिल सकता है जञी जनकारियां पूरी तरह गरहा गोचर पर निमीद हैं साथ सबनी सास धूस्तों आप आपको अपने जुनकाल में कौन्श विश्य शावदियां रखनी है ताकि दोस्तों फिर शे यह श्रमें आपकी जुनकाल में दोबारा नाए जिए दोस्तों उनके लिए बहुत ही महत्पुन पाए है जिसे दोस्तों मालक्षमी आपसे बहुत ज़्यदा प्रशन होंगे और द्धन की कमी आपके जुनकाल पर कभी भी नहीं होगी तो दोस्तों वीडियो को अंत तक दखिएगा थोड़ा शभी मिश ना करें नहीं तो दोस्तों आप इस धन शे वंचित रह शकते हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा ज्या थो एगता करते हैं भकवान श्रीकिष्न के एक बहुत है अच्छी घ्रचन भर्बाद दोस्तों वीडियो को करता वीडियो की हो ब्ली औरक और दोंक तो उशे मार कर खा जाती है लेकिन जब उन्ही दातों से जब अपने बच्चों को पगड़ती है तो उशे मारती नहीं बहुती नाजुग तरिकेशे एक जगह से दुसरे जगह पहुंचा देती है दात भी वही है मुँ भी वही है पर परिणाम अलग-अलग होता है ठीकोशी परकार मिट्यू शभी क्यों होगी पर एक प्रभु के धाम में और दुसरा चौरासी के चकर में जी या दोस्तों तो दोस्तों बगवान शुरी किष्ण का हिया ज्यान अगर आपको सच्चा लगा हो इन पर यकिन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष में लिख दे जैश्री किष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से के शाद बात करते हैं कि अब आप शभी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा केशे या दस कड़ोरों का धन आप शभी को मिलेगा मालक्ष मिका अश्रवाद आपकी जुनकाल पर यह होगा कौन-कौन शी बड़े कुशकुब्रे आपको देने वाले हैं शाथे शाद दोस्तों आपको अपनी नुकाल में कौन-कौन शी विशेश शावधनिया रखने चाहिए तो बात करते हैं पूरे विश्तार शी दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा दोस्तों सबसे विशेश जानकारी हम आप शिवी को बता दे कि इस धन को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ बातों का बहुत यदा विशेश ध्यान रखना होगा अगर आप इन बातों का थोड़ा अशावी ध्यान नहीं रखेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए यह धन आ आती है दोस्तों होती है मालक्षमी का वाश मालक्षमी का वाश वही होता है जहां पर शुक्रशांती होता है जहां पर शुक्षुविधाय होती है जे दोस्तों हम आप शुब को बता दें कि जिसके घर में शुक्षुविधाय होती है यकीन मानि उनके घर में मालक्षमी का रही है तो दोस्तों आपको इस बात को सबसे पहले मानना होगा कि आपके घर्षे कहीं न कहीं मालक्ष्मी अवसी रुष्ट हो गई है आपके उपर मालक्ष्मी का नजर नहीं है जी दोस्तों तो दोस्तों आपको शबसे पर अपनी जनकाल में क्या करना है कि मालक्ष्मी को प प्राप्त करने के लिए मालक्ष्मी आपको कुछ शंकेत देने वाले हैं तो दोस्तों कौन से शंकेत मिलने वाले हैं आगे इस वीडियो में बात करेंगे जेदोसों जेदोसों आप शुवी को बता दे कि मालक्ष्मी हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत बड़े बड़े चमतकार करते हैं कुछ इसे शंकेत देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो जाते हैं जे दोसों कई बार तो मानलक्षमी का एशा चमतकार हुआ है कि देखते ही देखते कई लोग का दिन बदल गए है दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की करने लगते हैं जे दोसों और अब आपके भी जुनकाल में एशे ही प्रस्तिती का निर्मान श्वेंग मानलक्षमी करने तो पेड़ निची उपैशने वाले हैं जे दोसों इनकी फेड़ की निचीती जी फेशाव में पता धुकि कर भी पताे हों जो की आप फूजा की अस्तान पर कहीं पर बेटते हूं और वह हला गुला अगर आपको शुनाई देता हो तो दोस्वों वह पूजा आपका शफल नहीं होगा वह कारी आपका शफल नहीं होगा मालक्ष मिन से प्रशन शंतूश नहीं होगी तो दोस्वों आपको प्रशन काल में करना क्या है कि जब भी आप अपने घर में पूजा क करें कोई भी शुब मंगलिक कारी करें तो दोस्तों एशे अस्थान पर करें जहां पर किसी के लड़ाई के जगड़े के या फिर एशे हला जो ताना शाहिक हो वह आपके कानों में नहीं आना चाहिए और आपका मन आपका आत्मा श्वेंग मालक्ष्मी के पास शमर्पित रह पर रखने हैं तभी दोस्तों यह धन आपको प्राप्थ हो शकते हैं जैसे दोस्तों मालक्ष्मी शुवी भक्तों के शर्दा शुवी प्रशन हो जाते हैं लेकि दोस्तों शर्दा सबसे बड़ी चीज है कि अपने शाफ शफाई और अपने घर की स्वक्सता पर आप ध्या दोस्तों अगर आप अपने नुकाल में इन शवी बातों का ध्यान नहीं तकते थे तो दोस्तों आशे ही रखना प्रारम कर दें दोस्तों यकीन मालक्ष्मी का वाश आपके घर पर आवश होगा जैसे दोस्तों उसके उपरांद बात करते हैं कि केशे या पेड़ के नीचे और उत्तरी कौन में जो भी पेड़ आपको दिखाई दे दोस्तों यकीन मानिए वह पेड़ आपके किश्मत के ताले को खुलने वाले पेड़ शाविद होंगे जिदोस्तों अगर इश्कोन में आपके कहीं नीम का पेड़ दिख जाए तो दोस्तों वह तो मालक्ष्मी का शब्षे बड़ा घर है जिए दोस्तों यकीन मानिए आपके जीवन को ही बदल देगा लेकिन दोस्तों आप केश्य पहचान सकते हैं कि कौन से पेड़ की निचे या धन है केश्य आपने प्राप कर सकते हैं आकिर आपको यह में कौन सी शावदिया रखना चाहिए शबी जान ले और सच्चे मन से शुभा उठकर मालक्ष्मी के मंत्रों का आप जाप करें जिए दोस्तों जब तक आपका मन पूरी तरह से पवित्र नहों जाए दोस्तों मालक्ष्मी के मंत्रों का जाप करते रहें काहितरी मंत्रों का जाप दोस्तों करते रहें श्रादेशा दोस्तो के उत्री और पश्मी कौन के सामने जो भी आपको पेड दिखाए दे जो भी पेड़ दिखाए दे उसके सामने आपको छले जाना है ज्यक्रों ध्यान रखिएगा की कोई भी आपको जाते शुबा के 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 शुबा तरह जाएगा तो दोस्व आपके घर से पस्टमी अर उत्री कोन में जो भी दिखाए दे दोस्व उनके शामने आपको जाना है पदोसों जाते ही आपको अपने हाथों में थोड़ा शाथ शिंदू लेना है और एक फूल लेकर जाना है जे दोस्वों और जाते उश पेड की नीचे आपको एक हाथ का गढ़ा करने के बाद उस पर एक लोटा पानी रखने के बाद उसमें एक फूल और यहां शिंदूर डाल दे पैर को पीछे करके कि दोस्तों और मुणने के बाद दोस्तों आपको दोबारा पैड की दरब देखना नहीं है जो दोस्तों और घर चले आना है और दोस्तों अगली शुबह आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदूर उस गड़े में है तो दोस्तों यकीर मानिए उस पैड की नीचे आ तो दोस्तों आपका काम भी खराब हो शकता है तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जब भी आप उस पेड़ की रीचे जाए जब भी आप इसे शुबकारियों को करने जा रहे हैं तो दोस्तों किसी को भी ना बोले और ना ही कोई आपको टोक पाई इसके लिए आपको अमरी त 3-5 बचे की बीच में जाना है जिए दोस्तों यकीन मानिए जब आपको यह धन मिल जाए तो दोस्तों कभी भी आपने जुनकाल पे घम डना किजिएगा शातिस साथ दोस्तों आपको बता दें कि शमिश्में पर माल लक्षमी के अस्तानों में भी आपकुश पेश्विदा करें माल लक्षमी के ओपर श्रदा विश्वास करें घर में भी मंदिर बनवाए दोस्तों उमीद करते हैं आज कर यह वीडियो आपको प्रशन आया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूले धन्यवाद